नमस्का एशनेज इंडिया में आपका स्वागत है में प्रिया आपके साथ राश्टवादी कॉंग्रेस पार्टी एंसीपी के प्रमुख शरत पवार एक बार फिर कारोबरी गोतम अडाने के साथ नजर आए दोनों एमदाबाद में भारत के पहले लेक्टोफेरिन प्लांट के उदघाटन के मौके पर पहुचे थे इसके बाद शरत पवार गोतम अडाने के घर और आफिस भी गए पवार ने अडाने के साथ कारीकरम की तस्वीरों को ट्वीटर पर शेर किया तस्वीरों में देखा जा सकता है कि दोनों एक साथ नजर आ रहे हैं शरत पवार ने एक्स पर लिखा भारत के पहले लेक्टोफेरिन प्लांट का गोतम अडानी के साथ उदघाटन करना सम्मान की बात है लेक्टोफेरिन इंसान, मा, गाए और स्तंधारियों के दूद में पाए जाना वाला प्रोटीन है ये लार, आसूओं, कफ और पित में भी होता है बच्चे के पेदा होने के बाद मा के दूद में लेक्टोफेरिन की मातरा सबसे ज़ादा होती है कई लोग लेक्टोफेरिन सप्लीमेंट्स भी लेते है दावा किया जाता है कि उसमें एंटी आक्सिडेंट्स और एंटी इंफलेमेटरी जोलन रोधी गुण होते है इस मुलाकात के बाद एहम बात ये है कि पवार और अडानी के बीच ये मुलाकात ऐसे समय में हुई है जब राहूल गांधी लगातार गोतब अडानी पर हमलावार है पिछले च्छे महिनों में दोनों के बीच ये तीसरी मुलाकात हुई है दोनों की पहली मुलाकात इसी साल अप्रेल में तब हुई थी जब अडानी समू हिंडन बर्ग की रिपोर्ट को लेकर विपक्ष के निशाने पर था इसके बाद दो जून दोजार तेवीस को भी दोनों साथ नजर आये थे अब एमदाबाद में दोनों की मुलाकात का ये तीसरा मुका है एमदाबाद में पवार और अडानी की मुलाकात को लेकर भाजपा नेता शहजात पुनावाला ने एक्स पर पोस्ट किया मैं बस उम्मिद करता हूँ कि शरत पवार को अलका लामबा जैसे लोग फिर से गालिया ना देने लगे क्योंकि इंडिया गड़ बंदन में रहुल गांदी को या फिर उनकी बातों को कोई गंभिरता से नहीं लेता यह तस्विर हजारों शब्द कहती है बर्शत रहुल गांदी इसे सुनने को तयार हो इसी के साथ बने रहे है एशानी जिन्डा के साथ घंडिवाद